नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं काफ़ी एक इंटरेस्टिंग टॉपिक है, एक अवेयरनेस वाला एक टॉपिक हम इसको कह सकते हैं कि चुनाव के दौरान अगर कोई व्यक्ति कि जो पैसा है अपने साथ Cash लेके जा रहा है तो वो कितना लेकर बाहर ले जा सकता है। क्यों बाहर मतलब इन द सेंस हो गया कि आप अपने घर से निकल रहे हो, ठीक है, आपने अपनी गाड़ी में बैठे और कुछ पैसा अपने पास रख लिया और आप जा रहे हो और आपके सामने वहां पे चेक पोस्ट लगा हुआ है और आपकी गाड़ी रुकवा लेगी और आपके पास कुछ पैसा बरामद हो गया। और वो पैसा बरामद हो गया तो भैया जो ईसी है यानी कि Election Commission के जो रूल है वहाँ पे जो खड़े ऑफिसर हैं उन रूल्स के अकॉर्डिंग कार्रवाई करते हुए आपका वो पैसा जब्त कर सकते हैं, क्योंकि ऐसा मामला अभी देखा गया है। ऐसा ही नहीं है कि ये मामला जो है या फिर ये जो टॉपिक है ऐसे ही बाहर आ गया, इसके पीछे रीज़न है, उसको हम बहुत अच्छे से डिस्कस करने वाले हैं। और यहाँ पर क्या एक आम व्यक्ति कुछ पैसा लेकर बाहर निकला, अगर उसको किसी ऑफिसर ने पकड़ लिया, मतलब कि चेकिंग करने वाले ऑफिसर्स ने उसे पकड़ लिया, तो क्या उसका पैसा उसको वापस मिलेगा या नहीं मिलेगा, या उसके ऊपर क्या कार्रवाई हो सकती है, या चुनाव के दौरान जो है कोई कैंडिडेट है, कोई उम्मीदवार है, उसको भी पैसा चाहिए होता है, वो खड़ा है तो उसको वहां पर कितना पैसा वो एक टाइम में ले जा सकता है, उसके ऊपर क्या-क्या पाबंदी है, तो इन सब चीज़ों को हम बहुत अच्छे से डिस्कस करने वाले हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के बारे में बता देता हूँ। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां पर इस वीडियो की वीडियो पीडीएफ जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। अभी क्या हुआ इसी हफ्ते, मतलब कि जो आप ये न्यूज़ देख रहे हैं ना, अट्ठाईस मार्च, अट्ठाईस मार्च के एक ही हफ्ते के अंदर आप देखेंगे कि तमिलनाडु में पुलिस द्वारा कुछ जो टूरिस्ट थे उनसे लगभग सत्तर हज़ार रुपये जो है, मतलब छः सौ रुपये कमी रह गए, वो जब्त कर लिए। और ये जो वीडियो थी इसकी ऑब्वियसली एक वीडियोग्राफर वहां पर होता है जो इनकी वीडियो बनाता रहता है। तो क्या हुआ, एक वीडियो जो है इनकी ऑनलाइन वायरल हुई। अब इसके बाद क्या हुआ, पैसा वापस हालांकि कर दिया गया, लेकिन ये जो घटना हुई इसके दौरान एक मामला हमारे सामने आता है कि जो Election Commission यानी कि जो चुनाव आयोग है उनके जो नियम है उनको उजागर कर देता है वहां पर कि भाई Election Commission के रूल क्या कहते हैं, अगर कोई व्यक्ति अपने पास पैसा लेकर बाहर निकल रहा है, उसकी गाड़ी में पैसे, तो वहां पर उसके सामने क्या-क्या रूल्स आते हैं। क्लियर हुआ? तो ये हमारे सामने मामला आता है निकल कर, लगभग सत्तर हज़ार रुपये थे जो टूरिस्ट लेके जा रहे थे, हालांकि उनको वापस कर दिया गया है, ऐसा नहीं है ये, लेकिन यहाँ पर जो ईसी के जो रूल है वो बहुत ज़्यादा सख्त रूल है, इनको हमें समझना होगा। अब काफ़ी सारे जो लोग हैं ये सुनते ही कहेंगे कि अरे सर क्या होता है इन रूल से, हमने देखा है कितने कितने रुपए जो हैं वो इधर उधर लेके जाए जाते हैं, लेकिन लेके जाए जाते हैं ऑब्वियसली मानते हैं, लेकिन अगर वो अथॉरिटी के सामने आ गए तो वो रुपए जो हैं वो जब्त कर लिए जाते हैं। हमने बहुत सारी न्यूज़ हम सुनते भी हैं, आज यहाँ पर इतने रुपए जब्त कर लिए, आज ये शराब की एक ट्रक जा रहा था इसको जब्त कर लिया गया, या फिर गाड़ी के अंदर इतने सारे गिफ्ट ज्वेलरी जो थी उनको जब्त कर लिया गया। हम बहुत सारी चीज़ें हम उनको सुनते भी हैं। देखिए सारी चीज़ें ऑब्वियसली होती भी हैं, लेकिन उनको ऊपर मतलब एक तरीके से उनको हैंडल करने के लिए, उनको कंट्रोल करने के लिए जो अथॉरिटीज़ हैं वो लगी भी हुई हैं।
अब आ जाते हैं कि चुनाव के दौरान जो एक money power है उसको कैसे कंट्रोल करती है Election Commission. चुनाव आयोग ने देखिए जो बड़े राज्य हैं वहां पर एक कैंडिडेट कितना खर्च कर सकता है, तो यहाँ पर निकल के आता है कि 95 लाख रुपीस, यानी कि मान लीजिए आप एक एमपी के चुनाव के लिए खड़े हैं और आप जो एक बहुत बड़े एक राज्य में आते हैं, आपका जो कॉन्स्टिट्यूंसी है वो बहुत ज़्यादा बड़ा है, तो वहाँ पर आप पिचानवे लाख रुपए तक जो है आपको लिमिट दी गई, आप पिचानवे लाख रुपए खर्च कर सकते हैं अपने प्रचार के लिए। हालांकि हमने देखते भी हैं कि इतना रुपया कम होता है, ऑब्वियसली पिचानवे लाख कुछ नहीं है। जैसे इलेक्ट्रोल बॉन्ड का हमारे सामने निकल कर आया, कितना सारा रुपया जो है वो पार्टीज को दिया जाता है। नंबर वन BJP निकल कर आई वहां पर, जिनने जिसने सबसे ज़्यादा रुपया जो इलेक्ट्रोल बॉन्ड से प्राप्त किया, तो इतना इतना रुपया खर्च हो जाता है। तो इतना रुपया खर्च होने के लिए क्या सिर्फ ये 95 लाख रुपए से काम चल जाएगा क्या? ऐसा नहीं होता। देखिए पर कैंडिडेट की एक लिमिट रखी गई है एक कॉन्स्टिट्यूंसी के अंदर। आप मान लीजिए आपको एक एमपी के चुनाव के लिए एक टिकट मिल गई, तो आप अपनी क्षमता के, मतलब कि आपके पास मान करोड़ों रुपए हैं, 2-3 करोड़ रुपए, लेकिन आप कर सकते हैं सिर्फ पिचानवे लाख रुपए। ये कैंडिडेट की लिमिट है, लेकिन पार्टी के ऊपर ये लिमिट नहीं है। पार्टी चाहे कितना भी खर्च कर सकती है इसके ऊपर। तो यहाँ पर जो बोला जाता है ना, ये तो अगर इनसे सवाल जवाब किया Election Commission ने, इसने भले ही 80 लाख रुपए या 50 लाख खर्च कर लियो, एक्चुअल में इसके कैंपेनिंग में खर्चा हो गया 2 करोड़ रुपया। वो 2 करोड़ रुपया जो है वो सर, ये तो अब इसके ऊपर इसी पूछेगी भाई कहाँ से खर्च किया, तो सीधा ये कह देगा भाई मैंने थोड़ा ना खर्च किया, पार्टी ने खर्च किया ना 2 करोड़ रुपया, मेरी तो लिमिट पिचानवे लाख थी, मैंने तो 85 लाख खर्च किया ना। तो ये सारा गेम ऐसे चलता है। तो चुनाव आयोग ने क्या कर रखा है कि भाई एक जो कैंडिडेट है उसकी सीमा जो है भाई पिचानवे लाख लगा रखी है। आप एक बिगर कॉन्स्टिट्यूंसी से आते हैं, अगर आपकी एक छोटी कॉन्स्टिट्यूंसी है तो आप 75 लाख रुपए तक खर्च कर सकते हैं। और ये सुनिश्चित करने के लिए भाई कोई ज़्यादा लिमिट बाहर ना हो, तो इस पे क्या है Election Commission जो है कुछ कार्रवाई, कुछ इश्यूज जो है वो इंस्ट्रक्शन जो है पुलिस के साथ, पुलिस डिपार्टमेंट के साथ या रेलवे के साथ या एयरपोर्ट के साथ या इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के साथ और जो भी इन्फोर्समेंट एजेंसीज हैं उनके साथ शेयर करती है और कहती है कि अगर कोई भी मूवमेंट ऐसी हो रही है जिसमें Cash है, जिसमें शराब है, जिसमें ज्वेलरी है या ड्रग है या कोई गिफ्ट उपहार है, ऐसा कुछ आता है जो वोट जो वोटिंग को प्रभावित कर सकता है, आप उस चीज़ को जब्त करिए। वहां पर वो दिशा निर्देश जो है वो जारी किए गए हैं Election Commission के दौरान। तो ऐसा ही मामला तब यहाँ पर देखा हमने कि जो ये तमिलनाडु के अंदर जो पर्यटक थे वो घूमने आए हुए थे, इनके पास 70,000 रुपए थे, तो ये रुपए जो है वो जब्त कर लिए गए। लेकिन देखिए अब ऐसा नहीं है कि वो जब्त कर लिए गए वापस नहीं मिले, वापस दिए गए, लेकिन इसके पीछे भी एक नियम है कि भी कैसे वापस किए गए, इसकी भी जांच पड़ताल होती है। क्लियर हुआ? अब आ जाते हैं हम आगे। देखिए क्या चुनाव आयोग के पास इन मुद्दों से निपटने के लिए कोई एक अलग से ऑफिसर, डेडिकेटेड कोई ऑफिसर्स की टीम है क्या? तो यहाँ पर बोला गया कि चुनाव आयोग प्रत्येक जिले के लिए एक स्थगित स्थैतिक निगरानी, स्थैतिक मतलब यहाँ पर हम देख लेते हैं थोड़ा सा इंग्लिश, ये हिंदी ट्रांसलेशन गलत हो जाता है क्योंकि मैं सेम उठाकर यहाँ पर ही टाइप कर मतलब ट्रांसलेट कर देता हूँ गूगल ट्रांसलेट से। तो क्या होता है कि जो ईसी जो है अपॉइंट करती है एक्सपेंडिचर ऑब्जर्वर्स को हर एक डिस्ट्रिक्ट के अंदर, जिसमें क्या होता है एक स्टैटिक सर्विलियंस टीम लगाई जाती है, फ्लाइंग स्क्वाड होते हैं इसके अंदर। इसमें कौन कौन होते हैं, एग्जीक्यूटिव, सीनियर एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट, जिसके साथ सीनियर पुलिस ऑफिसर्स होते हैं, एक वीडियोग्राफर होता है और 3 से 4 जो हैं वो एक आर्म्ड पुलिस, अ, पर्सनल यानी कि जो सिपाही होते हैं वो इनके साथ मौजूद होते हैं। अब यहाँ पर ध्यान रखना है कि मतदान के अंतिम 72 घंटे के, मतलब 72 घंटे का एक टाइम होता है। अब देखिए फेज 1 स्टार्ट होने वाला है, फेज 1 स्टार्ट होने के ठीक 72 घंटे पहले इन सब चीज़ों को देखा जाता है। और देखिए जहां पर भी चेक पोस्ट लगाए जाते हैं उनकी प्रॉपर वीडियोग्राफी होती है, अगर वहां पर कोई चेकिंग प्रोसेस चल रहा है, ऐसा नहीं है तो ये मामला वहीं से निकल कर आया। वो 70,000 रुपये आपने देखा ना कि वो 70,000 रुपये पकड़ रहे हैं, तो एक वीडियोग्राफर जो था वहां पर मौजूद था, वो सारी वीडियोग्राफी वहां पर कर रहा था। तो ये सारी चीज़ें सरकार के द्वारा मुहैया करवाई जाती हैं। अब आ जाते हैं अगले हमारे जो एक नकदी और अन्य सामान को ले जाने वाले नियम के ऊपर। देखिए अधिकारियों से ये अपेक्षा की जाती है कि वो 10 लाख से अधिक की नकदी या 1 किलोग्राम के जो अधिक सरफा, सरफा यहाँ पर आप देखेंगे ना तो ये रहा आपके सामने बुलियन, ये होता है मतलब कि एक प्योरिटी, प्योर वाले जो सिक्के होते हैं ना सोने के या चांदी के, वो 1 किलोग्राम तक ही बोला गया है, या 10 लाख रुपए लेके जा रहे हो तो अथॉरिटीज को ये सपोज, मतलब अथॉरिटीज जो है उनसे ये सपोज किया जाता है कि अगर आईटी डिपार्टमेंट है या कोई भी है कि अगर कोई Cash लेके जा रहा है 10 लाख से ज़्यादा कोई Cash है, यहाँ पर आपको समझने की बात है, अगर आप मान लीजिए आप Cash लेके जा रहे हो तो आप 10 लाख से ज़्यादा Cash लेके गए, या साथ ही साथ आपने क्या किया, 10 लाख Cash ना ले जाकर 1 किलो आपने सोने के प्योर सिक्के ले लिए अपने पास, तो वहां पर क्या होगा, अथॉरिटी उनको तुरंत कब्जे में ले लेगी और उनको आईटी डिपार्टमेंट के पास भेज देगी, ये सीज कर लेगी इन सब चीज़ों को। हाँ, एक चीज़ यहाँ पर ध्यान रख देने वाली है कि सत्यापन यानी कि भी वेरिफिकेशन किया जाएगा। वेरिफिकेशन जब तक नहीं हो जाता, वो जो आपसे नकदी या फिर जो भी आपसे ज्वेलरी या फिर जो भी आपसे जो सिक्के इन्होंने मौजूद, जो आपसे जब्त किए थे वो तब तक नहीं देंगे। और हाँ, आप कोई एक कोई गलत काम के लिए नहीं लेके जा रहे हो, आपकी मान लीजिए आप किसी शादी ब्याह में जा रहे हो, वहां पर पैसों की ज़रूरत थी, वो आपकी और खुद की मेहनत की कमाई है, तो ये जब सुनिश्चित कर लिया जाएगा ना कि आप कोई राजनीतिक दल से नहीं हो, आप कोई उम्मीदवार को प्रभावित नहीं कर रहे हैं यहाँ पर, तो कोई ऐसी चीज़ नहीं लेके जा रहे जिससे वोटर्स को यहाँ पर प्रभावित किया जा सके, तो ये सब सुनिश्चित हो जाएंगी ना, वो रुपया आपको वापस कर दिया जाता है। और इवन ऐसे नहीं है कि आपने सोचा कि नहीं किया तो एक प्रॉपर कमेटी बिठाई जाती है इसके ऊपर चेक करने के लिए, भाई जो जो लोग बे मतलब बेगुनाह थे या जेन्युइन जो लोग थे उनके पैसे उनको मिले या नहीं मिले, इसके लिए तुरंत बाकायदा एक कमेटी भी बिठाई जाती है बाद में। यदि कोई अब बात आ जाती है कि भाई मान चलो भाई ये तो आम एक इंसान की बात होगी, वो 10 लाख रुपए तक की बात हो रही है, उसको भी पैसा वापस कर दिया जाता है, वो भी एक प्रॉपर मतलब उसको सेटिस्फेक्शन होने के बाद, वेरिफिकेशन होने के बाद कि हाँ भाई वेरीफाई हो गए, आप जेन्युइन है, आपको पैसा मिल गया। अब मान लीजिए एक उम्मीदवार है, ये है कि आपने पिचानवे लाख की लिमिट लगा रखी है, पिचानवे लाख की लिमिट लगा रखी है, तो इस वक्त ये पिचानवे लाख रुपए खर्च तो करेगा ना, कुछ पैसा किसी को देगा, वो कहीं लेके जाएगा, आवाजाही तो होगी ना। तो उन्होंने बोला है कि ठीक है, अगर कोई उम्मीदवार है या कोई एजेंट है या पार्टी का कार्यकर्ता है तो वो अपने वाहन के अंदर पचास हजार रुपए से अधिक की अगर नकदी लेके जा रहा है तो वो जब्त कर ली जाएगी। साथ साथ अगर ड्रग्स, शराब, हथियार या दस हजार से अधिक के कोई मूल्य या कोई आइटम यानी दस हजार रुपये का कोई गिफ्ट है, अगर उससे अधिक की कोई मूल्य पाई जाती है तो उस सामान को तुरंत जब्त कर लिया जाएगा। यदि चेकिंग के दौरान किसी अपराध का संदेह हुआ तो एक सीआरपीसी, हमारे जो एक कानूनी जो है क्रिमिनल प्रोसीजर कोड, उसके तहत कार्रवाई की जाती है, उसके तहत जब्त की जाती है। ठीक है, जब राज्य की सीमाओं के पार शराब ले जाने की बात आती है तो संबंधित राज्य के उत्पाद शुल्क कानून लागू हो जाते हैं। क्लियर हुआ? तो यहाँ पर हो गया, अगर कोई कैंडिडेट लेके जा रहा है तो वहाँ पर उसकी लिमिट जो है पचास हज़ार रखी गई है। अगर कोई आम इंसान लेके जा रहा है तो वहाँ पर उसको बोला गया भैया आप दस लाख से ज़्यादा किसी को नकदी नहीं ले जाने दे सकते आप। क्लियर हुआ इन चीज़ों का? वहाँ पर वेरिफिकेशन होती है। अगर कोई पैसा पकड़ लिया गया, मान लीजिए अब दस लाख पकड़ लिया, तो अब क्या होगा? तो यदि कोई नकदी या अन्य सामान जब्त किया जाता है तो अधिकारियों को उनको वापस करना होगा यदि वे किसी उम्मीदवार या अपराध से संबंधित नहीं है। तो जनता या वास्तविक व्यक्तियों को असुविधा से बचाने के लिए एक जिला स्तरीय समिति शिकायतों पर गौर करती है। ध्यान रखना भाई, जो जनता है, जो आम पब्लिक है, जो एक जेन्युइन पर्सन है, उनको जो असुविधा हुई है उस असुविधा से बचाने के लिए एक जिला स्तर के ऊपर, डिस्ट्रिक्ट लेवल के ऊपर क्या होता है, वहां पर शिकायत समिति जो है वो बनाई जाती है। ये जो समिति क्या करती है, खुद अपने, मतलब कोई इसको शिकायत, कोई बोलेगा नहीं कि आप जाइए आप खुद करिए, सो मोटो यानी खुद उन सब चीजों को देखेगी, जिसमें वह निगरानी के लिए जिला चुनाव कार्यालय के जो इसमें कौन कौन होते हैं, जिला चुनाव कार्यालय के नोडल अधिकारी होते हैं, जिला कोषालय अधिकारी शामिल होते हैं। जब्ती के प्रत्येक मामले का स्वतः जांच ये खुद करेगी, किसी कोई और इसको आके बोलेगा नहीं। जहां पर कोई एफआईआर या शिकायत दर्ज नहीं की है, यहाँ जहां जब्ती या किसी उम्मीदवार राजनीतिक दल से जुड़ी ना हो या चुनाव प्रचार से जुड़ी ना हो, तो वहां पर उन चीज़ों को देखा जाता है कि आपका जो पैसा था वो किसी चुनाव पार्टी से नहीं था, यानी चुनाव प्रचार के लिए नहीं था, या फिर राजनीतिक पार्टी से नहीं संबंधित था, या किसी उम्मीदवार से संबंधित नहीं था, या आपके ऊपर कोई एफआईआर नहीं है या कोई शिकायत दर्ज नहीं है, तो आपको क्या वो पैसा वापस कर दिया जाएगा। ये सारी चीज़ें देखने के लिए एक समिति बनाई जाती है। क्लियर हुआ? ये तो था कि भाई ये पैसा जब्त कर लिया जाता है तो इसके बाद क्या होता है, पैसा मिल जाता है, लेकिन एक लिमिट रखी गई है। ये सारी चीज़ें क्यों हो रही हैं? ये सारी चीज़ें इसलिए हो रही हैं क्योंकि इलेक्शन के दौरान जो है वोटर्स को आपको जैसे सुनने को मिलता है भाई शराब के अंदर या पाँच सौ रुपए के अंदर अपना वोट बेच दिया, ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा प्रभावित करती हैं। ये सब चीज़ें हम सुनते हैं क्योंकि ये सब चीज़ें हो रही होती हैं समाज के अंदर। कोई मैं <laughs> नहीं हूँ कि मैं बोल रहा हूँ तो सिर्फ बोलने बस बोलने में क्या है कि बोल दो, ये सब चीज़ें नहीं होती हैं। एक्चुअल में वो होती हैं तभी वो सामने निकल कर आती हैं। ये इस Election Commission के जो रूल थे वो आज आपके सामने मैंने रख दिए कि क्या रूल होते हैं, एक आम आदमी कितना पैसा ले जा सकता है। हालांकि उसको पैसा मिल जाता है, लेकिन इस वक्त बहुत ज़्यादा चौकन्ना होना पड़ता है। जो ईसी जो है Election Commission के जो रूल है बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट होते हैं यहाँ पर।
जो ऑफिसर्स होते हैं वो अब देखेंगे कि रेलवेज के ऊपर आप देखिए, जाके देखिए तो वहाँ पर कैसे एक निगरानी के तौर पे कितने सारे पुलिस ऑफिसर्स वहाँ पर खड़े कर दिए गए हैं। ये बहुत ज़्यादा एक संवेदनशील हम देखते हैं कि टाइम होता है। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूँ कि जो आज का टॉपिक है वो आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। समझ में आ गया है तो मुझे कैसे समझा सकते हैं? ऑब्वियसली वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके, और कोई भी आपकी मन में डाउट है, चैनल कमेंट सेक्शन है वो ओपन है, वहाँ पर आप अपने डाउट को लिख सकते हैं। ऑब्वियसली आपको वहाँ पर रिप्लाई मिल जाएगा। और पीडीएफ के लिए फिर से बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ जो डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना था। Thank you for watching.